नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको टमाटर खाने के कुछ फायदों के बारे में बताएंगे। टमाटर के बिना भारतीय रसोई अधूरी है। टमाटर अक्सर एक सब्जी मानी जाती है, हालांकि वास्तव में यह एक फल है। टमाटर का वैज्ञानिक नाम सोलमन लाइकोपेरिसम होता है और यह मूल रूप से मैक्सिको में पाए गए थे। टमाटर नरम और गुलाबी रंग के होते हैं। इसमें कई बीज होते हैं जिनका स्वाद मीठा होता है। चाहे आप इसे फल कहें या फिर सब्जी, लेकिन हम सब जानते हैं कि टमाटर पोषण का एक पावर हाउस होता है। आप इसे अपने दैनिक आहार में शामिल करके इसके अत्यधिक स्वास्थ्य लाभों का आनंद उठा सकते हैं। टमाटर हर घर में सब्जी बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। टमाटर का जूस बनाकर भी पिया जा सकता है। टमाटर का सूप भी अधिकतर लोगों को बहुत ही पसंद होता है। टमाटर की सॉस भी बाजार में आसानी से उपलब्ध होती है और आप इसे घर पर भी बना सकते हैं। टमाटर का इस्तेमाल सलाद के रूप में भी किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि रात के समय में टमाटर खाना सबसे अच्छा होता है, क्योंकि यह शरीर के चयापचय को बनाए रखता है और आपका स्वास्थ्य अच्छा बना रहता है। टमाटर को रात के समय खाने से यह आपको लंबे समय तक अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने में मदद करता है। तो दोस्तों, आप जानते हैं टमाटर से होने वाले कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। टमाटर आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है। टमाटर में बहुत कम मात्रा में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जिससे यूरिन में ग्लूकोज की मात्रा सही रहती है। टमाटर खाने से गुर्दे और ब्लड प्रेशर भी सही रहते हैं। ये दोनों सबसे ज़्यादा मधुमेह से प्रभावित होते हैं, इसलिए मधुमेह रोगियों को अपने आहार में इसे ज़रूर शामिल करना चाहिए। टमाटर आपके आँखों की रोशनी को भी बढ़ाता है। टमाटर में विटामिन ए और सी पाया जाता है, जो आँखों की रोशनी को बढ़ाता है और रतौंधी होने के कारण को भी कम करता है। टमाटर मोतियाबिंद के विकास के खतरे को भी कम करता है।
टमाटर खाने से आपके बाल शाइनी और हेल्दी बनते हैं। टमाटर में पाया जाने वाला विटामिन बालों को मजबूत और चमकदार बनाता है। बालों के लिए इसमें आयरन और विटामिन ए पाया जाता है, जो बालों को मजबूत करने के साथ-साथ बालों का गिरना भी कम करता है। टमाटर उनमें जान डालकर नया जीवन प्रदान करता है। आप अपने बालों से रूसी को दूर करने के लिए भी टमाटर का उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आपको बस शैम्पू के बाद टमाटर के रस को अपने बालों पर पाँच मिनट के लिए लगाना है और फिर पानी से धो लेना है। ऐसा आप हफ्ते में दो बार कर सकते हैं। इससे आपके बालों में से रूसी गायब हो जाएगी। टमाटर खाकर आप अपना वजन भी घटा सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत कम मात्रा में वसा के साथ ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल होता है, जो वजन को नहीं बढ़ने देता है। इसमें पानी की मात्रा भी बहुत अधिक होती है, जिससे आपको भूख कम लगती है और आप कम खाना भी खाना शुरू कर देते हैं और आपका पेट भरा भरा लगता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।